राष्ट्रीय जांच एजेंसी ने गैंगस्टर lawrence bishnoi के भाई anmol bishnoi पर 10 लाख रुपए का इनाम घोषित किया है। इसके साथ ही जांच एजेंसी ने अनमोल के खिलाफ साल 2022 में दर्ज दो एनआईए मामलों में भी आरोप पत्र दायर किया है। बता दें कि एनआईए ने ये कार्रवाई तब की है जब हाल ही में मुंबई पुलिस ने खुलासा किया है कि एनसीपी नेता बाबा सिद्दीकी की हत्या करने वाला शूटर anmol bishnoi के संपर्क में थे। इतना ही नहीं, इन तीन आरोपियों ने अनमोल से स्नैपचैट के जरिए बात की थी। दावा किया जाता है कि लॉरेंस का छोटा भाई anmol bishnoi अमेरिका में रह रहा है। चक्रवात दाना का असर दिखना शुरू हो गया है। ओडिशा और बंगाल से आई तस्वीरों में देखा जा सकता है कि तेज हवाओं के साथ समुद्र में ऊंची लहरें उठ रही हैं। ओडिशा और पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्रियों ने बैठक कर एहतियाती उपायों की समीक्षा की। भुवनेश्वर व कोलकाता हवाई अड्डों से करीब 300 उड़ानें रद्द कर दी गईं। रेलवे ने कुल पाँच सौ बावन ट्रेनें रद्द की हैं। बीजू पटनायक एयरपोर्ट पर सुरक्षा बल मुस्तैद हैं। उड़ानों की सेवा ठप है। चक्रवाती तूफान दाना के चलते कई जगहों पर पेड़ गिर गए हैं। भद्रक जिले में इसके चलते कई सड़कें अवरुद्ध हो गई हैं, जिन्हें प्रशासन द्वारा हटवाया जा रहा है। भारत और चीन के बीच हुए समझौते के तहत दोनों सेनाओं ने चरणबद्ध तरीके से पीछे हटना शुरू कर दिया है। पूर्वी लद्दाख सेक्टर में डेमचोक और देपसांग में दो बिंदुओं पर भारत और चीन के सैनिक पीछे हट रहे हैं। दोनों पक्षों के बीच हुए समझौतों के अनुसार भारतीय सैनिकों ने संबंधित क्षेत्रों में लगे उपकरणों को हटाना शुरू कर दिया है। दोनों सेनाओं के अस्थायी टेंट और अस्थायी ढांचों को हटाया जा रहा है। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार भारत और चीन देपसांग और डेमचोक क्षेत्र में एक दूसरे को गश्त के अधिकार बहाल करने पर सहमत हो गए हैं। हिमाचल प्रदेश में बनी हार्ट अटैक, ब्लड शुगर और कैंसर जैसी गंभीर बीमारियों समेत कुल तेईस दवाएं मानकों पर सही नहीं पाई गई हैं, जबकि देश भर में कुल सड़सठ दवाओं के सैंपल फेल हुए हैं। केंद्रीय औषध मानक नियंत्रण संगठन सीडीएससीओ और स्टेट ड्रग कंट्रोलर की ओर से दवाओं के सैंपल लिए गए थे। सीडीएससीओ के उनचास में से बीस और ड्रग कंट्रोलर के अठारह में से तीन दवाओं के सैंपल फेल हुए हैं। तेईस में से बारह सोलन, दस सिरमौर और एक दवा कांगड़ा में बनी है। दवाएं मानकों पर सही न पाए जाने पर ड्रग कंट्रोलर की ओर से कंपनियों को नोटिस जारी कर दिए गए हैं। हवा की दिशा बदलने से बृहस्पतिवार को राजधानी के वायु गुणवत्ता सूचकांक एक्यूआई में कमी आई और एक्यूआई तीन सौ छह दर्ज किया गया। बुधवार की तुलना में अट्ठावन अंकों की गिरावट के बावजूद एनसीआर में दिल्ली हवा सबसे खराब रही। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड सीपीसीबी का पूर्वानुमान है कि शुक्रवार को एक्यूआई खराब श्रेणी में रह सकता है। देश के मुख्य न्यायाधीश जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ ने कहा कि बढ़ते वायु प्रदूषण के चलते उन्होंने सुबह टहलना बंद कर दिया है। राजधानी में रोहिणी, द्वारका, मुंडका व बवाना में एक्यूआई चार सौ के पार रहा, जो गंभीर श्रेणी है।
जम्मू कश्मीर के गुलमर्ग इलाके में सेना के दो वाहनों पर आतंकी हमले में दो जवान बलिदान हो गए। काफिले में मौजूद सेना के दो पोर्टर की भी मौत हुई है। अधिकारियों ने बताया कि आतंकियों ने गुलमर्ग के नागिन पोस्ट के पास पोटापथरी में घात लगाकर हमला किया। अचानक हुई गोलीबारी में चालक ने संतुलन खो दिया और वाहन गहरी खाई में गिर गया। हमले में जख्मी सात लोगों को अस्पताल पहुंचाया गया। इनमें दो जवान व दो पोर्टर की मौत हो गई। तीन अन्य जवानों का इलाज चल रहा है। सुरक्षाबलों ने पूरे इलाके को घेर रखा है। हालांकि रात होने के कारण तलाशी अभियान में मुश्किल आ रही है। कानपुर और बुंदेलखंड में किसान परेशान हैं क्योंकि उन्हें खाद नहीं मिल रही है। आलूचना और मसूर के खेत तैयार करने के लिए सहकारी समितियों पर डीएपी नहीं है। घंटों लाइन में लगे किसान खाली हाथ मायूस लौट रहे हैं। उनके सब्र का बांध टूट रहा है और जगह जगह किसान हंगामा कर रहे हैं। हरदोई, फतेहपुर, चित्रकूट और बांदा में बृहस्पतिवार को एक बार फिर समितियों पर किसानों का आक्रोश फूट पड़ा और हंगामा हुआ। अधिकारी कहते हैं कि बफर स्टॉक में पर्याप्त खाद उपलब्ध है, लेकिन यह किसानों तक क्यों नहीं पहुंच पा रही है, इसका जवाब किसी के पास नहीं है। भारत के लगभग तिरानवे फीसदी लोग सार्वजनिक जगहों को पूरी तरह से धूम्रपान मुक्त चाहते हैं। वहीं सत्तानवे फीसदी ने रेलवे स्टेशनों की तरह हवाई अड्डों को भी पूरी तरह से धूम्रपान मुक्त घोषित करने की वकालत की है। यह खुलासा तंबाकू मुक्त भारत नामक पहल के तहत किए सर्वे में हुआ है। सर्वे बताता है कि भारतीय सेकंड हैंड धुएं यानी धूम्रपान से निकलने वाले धुएं के खतरनाक असर को लेकर फिक्रमंद और जागरूक हैं। यह सर्वे देश के धूम्रपान मुक्त नियमों की पंद्रहवीं वर्षगांठ दो अक्टूबर से शुरू होकर 19 अक्टूबर तक किया गया। यह सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर किया गया था। उन्होंने कहा कि दिल्ली में अच्छे स्कूल और मोहल्ला क्लिनिक बनाए गए व बिजली फ्री कर दी गई, लेकिन भाजपा अपने एक भी राज्य में ये सुविधाएं नहीं दे रही है। इस वजह से दिल्ली के काम रोकने के लिए मुझे जेल भेज दिया था। विधानसभा चुनाव से पहले आपके राष्ट्रीय संयोजक arvind kejriwal अलग अलग विधानसभा क्षेत्रों में जाकर लोगों से मिल रहे हैं। इसी कड़ी में बृहस्पतिवार शाम केजरीवाल ने मोती नगर विधानसभा क्षेत्र में पदयात्रा की। इस दौरान स्थानीय लोगों ने फूलमाला से उनका स्वागत किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि दिल्ली की हर महिला के खाते में हजार रुपए महीना देने की तैयारी है। महाकाल भक्तों के लिए एक अच्छी खबर है। उज्जैन के महाकालेश्वर मंदिर में भस्म आरती दर्शन के लिए श्रद्धालुओं को रात भर बाहर रहने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब आम भक्तों को रात दो बजे मानसरोवर गेट से सीधे एंट्री दी जाएगी। आम भक्त भी अब वीआईपी भक्तों की तरह भस्म आरती के दर्शन कर पाएंगे। दिवाली से पहले इस नई व्यवस्था को लागू कर दिया जाएगा। मंदिर प्रशासन ने श्रद्धालुओं को लगातार हो रही परेशानियों के कारण नई व्यवस्था लागू करने का फैसला लिया है। महाकाल मंदिर के प्रशासक गणेश धाकड़ ने बताया कि मंदिर समिति ने सामान्य श्रद्धालुओं के लिए 300 सीट की फ्री सुविधा दे रखी है।